तो दोस्तों, जब भी भारत के अंदर फाइटर जेट को बनाने को लेकर के बातचीत की जाती है तो आप सबको कमेंट सेक्शन में कुछ ऐसे लोग दिख जाएंगे जो कि लगातार हमारी संस्थाएं जैसे कि H A L, D R D O, N A L और ऐसी जितनी भी संस्थाएं हैं जो कि फाइटर जेट और साथ में ड्रोन्स को बनाने का काम करती है, तो ये लोग लगातार इनको क्रिटिसाइज़ करने का काम करते हैं और ये भूल जाते हैं कि कैसे आज की तारीख में भारत का जो एविएशन सेक्टर है वो इन्हीं संस्थाओं के ऊपर खड़ा है। क्योंकि अगर आप हमारी प्राइवेट कंपनियों के इन्वॉल्वमेंट को भी देखते हैं तो वो भी अभी शुरू हुआ है। इससे पहले ये जो सारा काम है ये हमारी सरकारी संस्थाओं के द्वारा यहाँ पर संभाला जाता था, लेकिन अब हमारी इन्हीं कंपनियों के अंदर और ज़्यादा एफिशिएंसी आ रही है और ये और ज़्यादा बेटर तरीके से काम करने की कोशिश कर रहे हैं। और आज मैं आप सबको इस वीडियो में जो बताऊंगा तो उससे भी आप सबको ये बात साफ हो जाएगी कि अगर यहाँ पर हमारी जो सरकारी संस्थाएं हैं इनके अंदर मैनेजमेंट अच्छी हो और साथ में करप्शन ऑलमोस्ट गायब हो जाए तो ये कितनी ज़्यादा बड़ी जाइंट कंपनियां भारत के लिए यहाँ पर बन सकती है। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप अभी से वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में जा करके जय हिंद कमेंट कर दीजिएगा। तो दोस्तों, अगर आप भारत के फाइटर जेट यानी कि तेजस को देखते हैं तो इसके अंदर हम रडार्स का भी इस्तेमाल करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स का भी इस्तेमाल करते हैं, एवियोनिक्स का भी इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो कुल मिलाकर के इस प्रकार के इसके अंदर जो कंपोनेंट्स है तो इनको हम शुरुआत में ज़्यादातर इजराइल या फिर जो यूरोपियन कंट्रीज है यहाँ से इंपोर्ट किया करते थे और इसके बदले भारत को अच्छा खासा जो पैसा है वो भी यहाँ पर खर्च करना पड़ता था। और इसी के चलते हमारी जो नीड्स है उनको पूरा करने के लिए कई बार ये जो कंट्रीज़ है ये हमको कहीं ना कहीं ब्लैकमेल करने का काम भी किया करती थी। भारत को लगातार इनका समर्थन करना पड़ता था क्योंकि अगर हम इनका समर्थन नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं हमारे जो प्रोजेक्ट्स हैं तो उनको ये लटका देते थे। तो ऐसा ही एक कंपोनेंट फाइटर जेट के अंदर उसका रडार माना जाता है। आप फाइटर जेट के रडार को उसकी आंखें भी मान सकते हैं क्योंकि सारी जो सिचुएशनल अवेयरनेस है और साथ में जिस प्रकार के एनिमीज को उनको डिटेक्ट करना है तो ये जो सारा काम है ये एक फाइटर जेट के रडार से किया जाता था। तो पहले हम अपने तेजस फाइटर जेट के लिए इजरायली एल्टा के जो रडार्स है इनको इंपोर्ट किया करते थे, लेकिन दोस्तों आज की तारीख में डीआरडीओ ने Uttam Aesa Radar के ऊपर लगातार मेहनत करके भारत को इतना कैपेबल बना दिया है कि ना केवल अब हम खुद के फाइटर जेट्स के लिए अपने खुद का Uttam Aesa Radar लगाने वाले हैं, बल्कि आने वाले समय में हमारे जो ड्रोन्स होंगे उनके अंदर भी भारत के Uttam Aesa Radar के अलग अलग वेरिएंट्स का इस्तेमाल किया जाएगा। तो इसी में जो हमारे डीआरडीओ है उन्होंने कुछ बड़ी बातें बताई है, जैसा कि सबसे पहले तो हमारा जो Tejas M K one A fighter jet है तो शुरुआत में यहाँ पर यह प्लान था कि इसके अंदर जो Uttam Aesa Radar लगेगा तो उसके अंदर लगभग सात सौ अड़तीस टी आर मॉड्यूल्स मौजूद होंगे। लेकिन दोस्तों अब फाइनली भारत ने जो रडार बनाया है तो उसके चलते हमारे Tejas M K one A fighter jet के अंदर आप सबको नौ सौ से ज़्यादा जो टी आर मॉड्यूल्स हैं वे यहाँ पर दिखाई देंगे, जिसके कारण तेजस फाइटर जेट की एनिमी टारगेट को डिटेक्ट करने की जो कैपेबिलिटीज़ हैं ये और ज़्यादा अच्छी हो जाएगी और एनिमी को यहाँ पर डिटेक्ट करने की जो चांसेस होते हैं ये भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे।
लेकिन इस सब में हमारे एक अनमैन्ड फाइटर जेट को लेकर के एक बड़ी डेवलपमेंट को भी यहाँ पर रिपोर्ट किया है, जहाँ पर Drdo के द्वारा बताया गया है कि हमारे जो ड्रोन्स होंगे जैसे कि कैट्स वॉरियर, घातक और इसी के साथ में हम फूफा प्रोजेक्ट के ऊपर भी काम कर रहे हैं, तो इनके अंदर जो रडार का इस्तेमाल किया जाएगा वो भारत के Uttam Aesa Radar का एक डिफरेंट वेरिएंट होगा, जहां पर सबसे पहले तो जो टीआर मॉड्यूल्स हैं ये गैलियम नाइट्रेट बेस्ड हो सकते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट होते हैं। और इसी के साथ में Drdo का यहाँ पर यह कहना है कि हमारे जो ड्रोन्स होंगे तो उनके लिए हम एक ऐसे रडार को बनाएंगे जो कि काफ़ी ज़्यादा कम पावर को कंज्यूम करता हो और जो हीटिंग प्रॉब्लम्स है उनको भी वो खुद से सोल्व कर सकता हो और इसी के साथ में उसके वजन को भी काफ़ी ज़्यादा कम रखने की कोशिश की जाएगी, जिससे कि वो काफ़ी ज़्यादा छोटे आकार के साथ में और कम वजन के साथ में हमारे जो ड्रोन्स है वहाँ पर फिट किया जा सकता हो। तो ये जो डेवलपमेंट है इसे आप कैट्स वॉरियर के लिए एक काफ़ी ज़्यादा बड़ी डेवलपमेंट यहाँ पर मान करके चल सकते हैं, क्योंकि HAL का यहाँ पर यह प्लान है कि शुरुआत में हमने जो कैट्स वॉरियर का फैब्रिकेशन स्टार्ट किया है जो कि 2024 से लेकर के 2025 तक अपनी फर्स्ट फ्लाइट को कंडक्ट कर लेगा। तो इसके बाद में जैसे ही वो अपनी सारी टेस्टिंग को कंप्लीट करता है तो उसका एक और बड़ा वेरिएंट यहाँ पर बनाया जाएगा जो कि भारत के देसी किंजी लिमा या फिर एक अनमैन्ड फाइटर जेट के तौर पर काम करने वाला है। तो दोस्तों अगर आप टर्किश किंजी लिमा ड्रोन को देखते हैं तो इसे वे एक फाइटर जेट की कैटेगरी में डालते हैं जो कि बिना फाइटर, माफ़ कीजिएगा, बिना पायलट के यहाँ पर उड़ान भरने में सक्षम है। तो इसी प्रकार का जो ड्रोन है वो भी भारत आने वाले समय में बनाएगा जो कि इंटरनल वेपन बे के साथ में आएगा। उसके अंदर जो रडार है वो भारत का खुद का Uttam Aesa Radar लगेगा और AESA radar के अंदर भी आप सबको दो प्रकार की जो कैटेगरीज हैं ये देखने को मिल जाएंगी, जिसमें एक gallium arsenide based AESA radar होते हैं और एक होते हैं गैलियम नाइट्रेट बेस्ड। तो जो भविष्य है वो आप सबको gallium nitrate based AESA radar के ऊपर देखने को मिलेगा। और इसी के साथ में हमारे लिए ये AESA radar इसलिए भी ज़्यादा बड़ी अचीवमेंट हो जाते हैं क्योंकि दुनिया के 5 से लेकर के 6 ही ऐसे कंट्रीज हैं जो कि इस प्रकार के AESA radar को डेवलप करने में सक्षम रहे हो। और साथ ही साथ हम कितने ज़्यादा बड़े मार्केट को यहाँ पर कैप्चर कर चुके हैं उसका अंदाज़ा आप यहीं से लगा सकते हैं कि आने वाले समय में हम लगभग 500 से ज़्यादा खुद के जो फाइटर जेट है उनको ऑर्डर करने वाले हैं और जो ड्रोन्स है उनका भी जो नंबर है वो आप सबको काफ़ी ज़्यादा बड़े लेवल के ऊपर दिखाई देगा। तो कुल मिलाकर के भारत का जो डोमेस्टिक मार्केट है वही आप सबको 1000 रडार के ऑर्डर के आसपास का दिखाई देगा। तो आप केवल एक बार सोचिए कि आज की तारीख में अगर Drdo अपने दम पर एक AESA radar को डेवलप ना करती तो हमें आने वाले समय में भी ये जो 1000 AESA radar हैं ये इजराइल या फिर जो यूरोपियन कंट्रीज है इन्हीं से ऑर्डर करने पड़ते। लेकिन यहाँ पर फॉर्चुनेटली Drdo ने काफ़ी ज़्यादा बेटर काम किया है और आने वाले समय में ये जो सारे ऑर्डर हैं ये हमारी खुद की प्राइवेट कंपनियों को यहाँ पर जाने वाले हैं। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी वीडियो के बाद अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए तो प्लीज़ से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।